Hi friends, welcome back to the channel. आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की वीडियो ऐसी सेलिब्रिटीज़ के ऊपर है जो यूट्यूबर से और उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, उनकी हालत पहले कैसी थी, अब उनकी हालत कैसी हो गई। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। पहले हम इस वीडियो को देख लेते हैं, बाद में इस वीडियो के बारे में बात करेंगे कि कैसे उनकी ज़िंदगी में चेंज आ गया और क्यों उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। तो पहले चलो वीडियो को देख लेते हैं, बाद में वीडियो के बारे में बात करेंगे।
बताने जा रहा हूँ, तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। स्नीको। दोस्तों, स्नीको एक अमेरिकन यूट्यूबर और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं। इनका नाम कीनो चेन है, लेकिन इन्होंने यूट्यूब पर स्नीको नाम से अपना चैनल स्टार्ट किया था। ये काफ़ी पॉपुलर यूट्यूबर थे जिनके चैनल पर 10 लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर थे।
ओ भाई साहब,
आपको जानकर हैरानगी होगी कि ये बंदा इस्लाम के हेटर्स में से एक था। इवन इसने अपनी लाइव स्ट्रीम में नमाज का मजाक भी उड़ाया था, जिसकी वजह से हर मुसलमान स्नीको को क्रिटिसाइज कर रहा था।
टैटू वगैरह सब बना रखे हैं
इवन जब इनके दोस्त एंड्रयू टेट ने इस्लाम कबूल किया तो स्नीको का कहना था कि मैं कभी भी इस्लामिक हबीबी नहीं बनूंगा, लेकिन इनकी किस्मत में कुछ और ही लिखा हुआ था। जब स्नीको ने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर इस्लाम और दुनिया की पावरफुल ऑर्गेनाइजेशंस के मुतालिक पॉडकास्ट शुरू की और इस्लाम और दुनिया को कंपेयर करना स्टार्ट किया तो इन्हें एहसास हुआ कि इस्लाम एक सच्चा मजहब है।
भाई साहब, दस लाख काफ़ी होते हैं।
इवन जब इन्होंने सोशल मीडिया पर सच बोलना शुरू किया तो इन्हें यूट्यूब से बैन कर दिया गया। जिस तरह एंड्रयू टेट के साथ हुआ था, स्नीको के साथ भी बिल्कुल वैसा ही हो रहा था।
हम्म।
इन्हें समझ आ गई थी कि ये सब कुछ सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है। इसके बाद इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। इन्होंने बाकायदा इंस्टाग्राम पर आकर सबको बताया कि इन्होंने क्यों इस्लाम को कबूल किया है। अल्लाह ताला ने इस बंदे को ऐसी हिदायत दी है कि अब ये किसी को भी इस्लाम के डिबेट में हरा देता है। एनीवे, अब स्नीको अपनी पॉडकास्ट और वीडियो के जरिए यंग मुस्लिम्स को इंस्पायर करते हैं।
The reason that I converted is Allah is the one true God. That's the one, that's the creator of the universe, the creator of everything. Jesus was there to spread his message. Muhammad was the prophet. And then we are all his people. We are all his creation.
पीसी पॉल। दोस्तों, ये जो पुलिस ऑफिसर आप देख रहे हैं, इनका नाम पॉल रीडिंग है। ये पिछले 16 सालों से लंदन पुलिस डिपार्टमेंट में जॉब करते थे। ये एक नॉन मुस्लिम थे, लेकिन इनकी ड्यूटी जिस एरिया में लगी हुई थी वहां मुस्लिम कम्युनिटी रहती थी। ये हर उस मुसलमानों को नमाज पढ़ते हुए देखते और अपनी ड्यूटी करते थे, लेकिन ये मुसलमानों से बहुत ज्यादा इम्प्रेस थे। पॉल ने डिसाइड किया कि वो कुरान पाक पढ़ेंगे और देखेंगे कि इस्लाम आखिर है क्या।
अल्लाह कैसे कैसे हिदायत दे देता कभी भी।
सो इन्होंने कुरान मजीद लिया और इसे पढ़ना स्टार्ट कर दिया। पॉल का कहना था कि इन्होंने 5 महीने में 2 दफा पूरा कुरान खत्म किया था। पॉल के मुताबिक इसी साल जनवरी में एक दिन जब वो रात को सो रहे थे तो अचानक इनकी चेस्ट में दर्द हुआ और जब वो उठे तो इनकी सांस बंद होना स्टार्ट हो गई। इनके दिल में शदीद घबराहट हो रही थी। पॉल सांस भी नहीं ले पा रहे थे, लेकिन इनका कहना था कि जब वो इस कंडीशन में मौजूद थे तो इनके दिमाग में एक ही आवाज गूंज रही थी, put the Quran on, put the Quran on. ये सुनकर इन्होंने फौरन अपने टैबलेट में कुरान खोल लिया और जब कुरान की ऑडियो में सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की आवाज़ आई तो इनकी सांस बिल्कुल नॉर्मल हो गई।
माशाअल्लाह।
कुरान की तिलावत सुनकर इनके दिल को सुकून मिल गया। खैर इस वाक़े के बाद जैसे ही सुबह हुई तो पॉल सीधा मस्जिद में चले गए और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। जब इनसे पूछा गया कि आपने इस्लाम को क्यों चूज़ किया तो पॉल का कहना था कि मैंने इस्लाम को चूज़ नहीं किया बल्कि अल्लाह ताला ने मुझे मुंतखब किया है और इसी मुआजिज़े के तौर पर इन्हें हिदायत मिल गई है। वेल इससे बड़ी खुशकिस्मती और भला क्या हो सकती है।
People have asked me, why did you choose Islam? And my answer is I didn't I didn't choose Islam. Allah chose me.
ईबू दोस्तों ये जो शख्स आप देख रहे हैं इसके टैटूज और लुक को देखकर अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस बंदे का इस्लाम से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं था।
हम्म।
इस भाई का ताल्लुक यूके से है और ये एक क्रिश्चियन थे। ये यूके के ब्लैक पूल एरिया में पैदा हुए थे जो कि बहुत ही बुरी सोसाइटी मानी जाती है।
हम्म हम्म।
यहाँ ड्रग्स, शराब और पार्टीज यंग लोगों का रोज का काम है। ईबू भी इसी माहौल में बड़े हुए और छोटी एज में ही शराब पीना स्टार्ट कर दी थी। ऐसे माहौल में तो एक मुसलमान भी खतरे में पड़ सकता है, जे जाए कि कोई नॉन मुस्लिम दीन की तरफ आ जाए और इस्लाम कबूल कर ले। पर अल्लाह ने इनके लिए कुछ और ही फैसला किया हुआ था। जब इनके फादर की डेथ हुई तो ये शदीद डिप्रेशन में आ गए और इन्हें कहीं भी सुकून नहीं मिलता था।
हम्म दूर दूर तक कोई रास्ता नहीं है।
इनकी जॉब चली गई, घर छिन गया और ये वहां से भागकर बर्मिंघम आ गए। ये बिल्कुल होमलेस और होपलेस हो गए थे। लेकिन जब ये यहाँ पर आए तो वो रमजान का महीना था, ये सड़कों पर सोते थे। तो एक दिन मोहसिन नामी एक भाई खाना तकसीम करते हुए इनके पास पहुंच गए।
हम्म कोई भी खतरा पड़ जाएगा।
मोहसिन भाई ने ना सिर्फ इन्हें खाना दिया बल्कि इनके बाल कटवा कर इनको अपने साथ ले गए। ये फाउंडेशन गरीबों को रहने की जगह और खाना प्रोवाइड करती थी। यहाँ ईबू ने इस्लाम के मुतालिक पढ़ना स्टार्ट कर दिया। ये वहां पर इस्लामी वीडियोस देखते और अल्लाह का जिक्र सुनते।
पूरे टैटू बनवा रखे हाथ वगैरह सब जगह।
आखिरकार इन्होंने मोहसिन भाई के साथ ग्रीन लेन मस्जिद में इस्लाम को कबूल कर लिया। इन्होंने अपना नाम इब्राहिम रख लिया और अब अल्लाह ताला के फजल से ये एक बाअमल मुसलमान हैं।
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, brothers and sisters. I practice Islam only for Allah subhanahu wa ta'ala. Islam belongs to all of mankind.
الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
तकी ताकाजावा। दोस्तों तकी ताकाजावा एक टैटू आर्टिस्ट थे जिनका ताल्लुक जापान से है। ये कोई आम टैटू आर्टिस्ट नहीं थे बल्कि जापान के सबसे खतरनाक गैंग याकूजा के लोग भी इन्हें जानते थे और इन्होंने याकूजा गैंग के साथ काम भी किया हुआ था। लेकिन अल्लाह के एक नेक बंदे ने इस जापानी गैंगस्टर की जिंदगी को बदल कर रख दिया। एक दिन तकी सुबह कहीं पर जा रहे थे कि इन्हें टोक्यो की भीड़ में एक सफेद रंग के कपड़े पहना एक रूहानी शख्स नजर आया।
माशाअल्लाह।
ये बुजुर्ग लोगों को अल्लाह और इस्लाम की तरफ बुला रहे थे। इन्होंने ताकाजावा को भी एक पंफलेट पकड़ा दिया और इवन इन्होंने इस्लाम के मुतालिक इन्हें बहुत सारी बातें भी बताई। इसके बाद ताकी ने इस्लाम पर रिसर्च करना शुरू कर दी। ये मुसलमानों से मिले और इनसे इस्लाम के मुतालिक इंफॉर्मेशन लेने लगे।
आखिरकार इन्होंने इस्लाम को कबूल कर लिया और अपना नाम अब्दुल्ला तकी रख लिया। इन्होंने ना सिर्फ इस्लाम को कबूल किया बल्कि दीन के मुतलिक तालीम हासिल करना भी शुरू कर दी। एक दिन तकी जापान के एक मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए गए तो वहां पर इन्हें वही बुजुर्ग मिल गए।
हम्म।
असल में ये बुजुर्ग कोई और नहीं बल्कि शेख नेमतुल्लाह थे, जो कि जापान में दीन फैलाने का बहुत बड़ा काम सर अंजाम दे रहे थे। आप बिलीव नहीं करेंगे कि शेख नेमतुल्लाह ने इन्हें मस्जिद का इमाम बनने की दावत दी और अब्दुल्ला तकी कबूल इस्लाम के सिर्फ एक साल के बाद ही इमामत के सारे फ़राइज़ और ज़वाबित सीख कर मस्जिद के इमाम बन गए। इवन 2008 में इन्होंने हज की सादत भी हासिल की। अब्दुल्ला तकी यहाँ पर नहीं रुके बल्कि इन्होंने इमाम बनने के बाद भी मुसलसल दीन इस्लाम की स्टडी जारी रखी और इन्हें scholarship भी दी गई। अब्दुल्ला ने अपनी पूरी जिंदगी बदल ली और इमामा पहनकर एक बाअमल आलम दीन की तरह रहने लगे। अब ये अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने इन्हें याकूजा जैसे गैंगस्टर से एक बाअमल मुसलमान बना दिया है। वेल, अब्दुल्ला तकी की स्टोरी वाकई में एक मिसाल है। जिला फातू।
माशाअल्लाह।
दोस्तों, अगर आप डब्ल्यू डब्ल्यू ई देखते हैं तो आपने कभी ना कभी इस रेसलर को जरूर देखा होगा। इसका नाम उमागा था और ये एक प्रोफेशनल डब्ल्यू डब्ल्यू ई रेसलर था। अनफॉर्चुनेटली 2009 में इस रेसलर की डेथ हो गई थी, लेकिन इसका एक बेटा है जिसका नाम जिल्ला फातू है। जिल्ला जब छोटा था तो इसके फादर की डेथ हो गई। इसके बाद ये 15 साल की उम्र में क्राइम के रास्ते पर चल पड़ा। एक दफा जब ये चोरी कर रहा था तो पुलिस ने इसे पकड़ लिया और जज ने इसे छह साल कैद की सजा सुना दी। जिस जेल में जिला को कैद किया गया था वहां कई मुसलमान भी कैद थे। जब वो नमाज पढ़ते थे तो जिला इनको देखकर बहुत ही हैरान होता था।
हम्म ओमेगा।
आखिरकार जिला की दिलचस्पी बढ़ी और इन्होंने मुसलमान कैदियों से इस्लाम के मुतलिक पूछना शुरू कर दिया। ये देखते कि जेल में इतनी सख्ती होने के बावजूद भी मुसलमान बेखौफ होकर नमाज पढ़ते और इवन जुम्मे के दिन का भी एहतमाम किया जाता। ये उन मुसलमान भाइयों से इतना मुतासर हुए कि इन्होंने अप्रैल 2022 में जेल के अंदर ही इस्लाम कबूल कर लिया। जब ये जेल से सजा काट कर आजाद हुए तो फिटनेस की वीडियोस बनाना स्टार्ट कर दी और जुर्म का रास्ता पूरी तरह छोड़ दिया। इवन जिला ने बाकायदा वीडियो बनाकर सबको बताया कि वो इस्लाम के दायरे में आ चुके हैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह ये एक मुसलमान हैं और दीन के रास्ते पर चल रहे हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस।
बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो थी फ्रेंड्स। द हैदर टीवी की ये वीडियो है। इनके चैनल का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। पाँच मिलियन से भी ज़्यादा इनके सब्सक्राइबर हैं और बहुत ही डिफरेंट वीडियोस हमारे लिए लाते रहते हैं, तो इनके चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लेना द हैदर टीवी को। तो बहुत ही अमेजिंग स्टोरी थी। अल्लाह जिसको चाहे तब हिदायत दे सकता है। तो कैसे कैसे लोगों को उन्होंने टैटू वैटू बना रखे थे, कभी आदमी सोच भी नहीं सकता कि ये लोग ईमान में दाखिल हो जाएंगे। तो बंदा जिसने टैटू वगैरह बना रखे थे, पूरा अलम तरह कैफा पढ़ी उनने, कितनी प्यारी सूरत है कुरान शरीफ की जो उसने पढ़ी। तो अल्लाह जिसको चाहे हिदायत दे सकता है, अल्लाह जिसको चाहे तब हिदायत दे सकता है। ये सब अल्लाह के हाथ में, हिदायत का देना अल्लाह के हाथ में, पर हमने अल्लाह से हिदायत मांगते रहनी है, सबके लिए मांगते रहनी है, पूरे उम्मत मुस्लिम के लिए, सबके लिए हिदायत मांगते रहनी है, क्योंकि हिदायत देना अल्लाह का काम है। अल्लाह जिसको चाहे हिदायत दे देता है और जिसको नहीं चाहे तो ज़िंदगी भर हिदायत नहीं मिलती। तो कितने अच्छे वाक़यात हमारे थे, कैसे कैसे मतलब इस्लाम से कितनी दूर थे ये लोग, फिर भी अल्लाह ने इनको हिदायत दे के इस्लाम में दाखिल कर दिया। बहुत ही ज़्यादा इंस्पिरेशन स्टोरी थी, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग वीडियो थी। आई होप कि ये वीडियो आपको ही पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चाहते हैं कि इस टाइप की वीडियो मैं आपके लिए और लाऊँ तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। मुझे सपोर्ट करने के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो अगर कोई पर्टिकुलर वीडियो पर आप रिएक्शन चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि इस वीडियो पर आपको रिएक्शन चाहिए, तो वो वीडियो मैं आपके लिए ज़रूर लाऊंगा। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक बहुत सारा ध्यान रखिए। खुदा हाफिज़।